नमस्कार, जय श्री राम, जय हिंद साथियों। मैं दीपक सिखवाल ज्ञान विहार क्लासेस के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। मित्रों, अभी हमारा चैप्टर चल रहा है स्वर संधि, और स्वर संधि के चार भेद हम पढ़ चुके हैं। दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि और यण संधि तक हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं। आज हम बात कर रहे हैं स्वर संधि के पांचवें और अंतिम भेद अयादि संधि के बारे में। मित्रों, आगे बढ़ने से पहले अभी तक यदि आपने ज्ञान विहार क्लासेस के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे एक बार सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले जो अपडेट हैं वो आपको समय रहते मिलते रहें और इसी तरह से आप पढ़ाई से और हमसे जुड़े रहें। ठीक है, तो मित्रों आज हम बात करते हैं स्वर संधि के पांचवें भेद के बारे में। स्वर संधि का जो पांचवा भेद है वो है अयादि संधि। स्वर संधि का पांचवा भेद क्या है? अयादि संधि। मित्रों, ये संधि थोड़ी आ, मैं यूँ कहूँगा कि पढ़ने के लिहाज से थोड़ी अलग वैरायटी की है बाकी संधियों से मिलकर के, ठीक है ना, उनसे हटकर के थोड़ी संधि है, तो बहुत ध्यानपूर्वक अयादि संधि को पढ़ें, अध्ययन करें ताकि इसके उदाहरण जो हैं वो आप बहुत आसानी से सॉल्व कर सकें। ठीक है, तो हम शुरू करते हैं अयादि संधि के बारे में। तो मित्रों, अयादि संधि की जो परिभाषा है वो परिभाषा होगी ए, आई, ओ तथा औ के बाद, औ के बाद कोई भी स्वर हो, कोई भी स्वर हो तो क्रमशः, तो क्रमशः आय, आय, अव तथा आव हो जाता है। ठीक है, ध्यानपूर्वक इसकी परिभाषा को देखें। पहले जो स्वर होंगे यानी कि प्रथम पद जो अंतिम स्वर होगा वो अंतिम स्वर कौन कौन से होंगे, मैंने आपको दे रखे हैं यहाँ पर ये चार। वो स्वर ए हो सकता है, आई हो सकता है और औ, यानी कि प्रथम पद के अंतिम स्वर के रूप में इन्हीं चार में से कोई एक स्वर आपको प्राप्त होगा और प्लस के बाद में कोई भी स्वर हो सकता है, कोई भी स्वर हो सकता है। अब हम बात करते हैं कि इन स्वरों के बाद में यानी जो प्रथम पद अंतिम स्वर दिए गए हैं ए, आई, ओ, औ, इनके बाद में कोई भी स्वर होगा तो प्रथम पद के जो स्वर हैं उनका रूपांतरण किन स्वरों में हो जाएगा। तो मित्रों यहाँ पर ध्यान रखना है कि ए के बाद में कोई भी स्वर हो तो का रूपांतरण हो जाएगा आई के रूप में। इसी प्रकार आई का रूपांतरण हो जाएगा आई के रूप में। इसी प्रकार ओ का जो रूपांतरण वो रूपांतरण हो जाएगा अव के रूप में।
औ का जो रूपांतरण है वो रूपांतरण हो जाएगा आव के रूप में। ठीक है, तो अय, आय, अव और आव इन इनमें रूपांतरण हो जाता है ए, आई, ओ, औ इन स्वरों का। ठीक है, को आप अच्छी तरह से समझ लें। प्रथम पद के अंतिम स्वर के रूप में ए, आई, ओ तथा औ होगा और बाद में दूसरे पद के प्रथम स्वर के रूप में कोई भी स्वर हो सकता है। मित्रों, यहाँ पर आपको कुछ किताबों में या कुछ जो टीचर हैं वो ये बताते हैं कि यहाँ कोई असमान स्वर होना चाहिए। असमान स्वर का कोई विधान नहीं है, यहाँ पर कोई भी स्वर हो सकता है, समान असमान की कोई बात नहीं है। मैं हर स्वर पर जितने उदाहरण संभव हिंद संभवतः है हिंदी में बनते हैं, मैं सभी उदाहरण लेने का यहाँ प्रयास करूँगा। ठीक है, आप अच्छी तरह से इन उदाहरणों को देखें, पढ़ें और समझें। आगे बढ़ने से पहले आपको यहाँ पर एक चीज़ और बता दूं मैं मित्रों कि ये जो अयादि संधि है ये काफ़ी हद तक यण संधि के करीबी संधि है। इसके जो उदाहरण हैं वो आपको यण संधि के उदाहरणों जैसे कुछ मात्रा में लग सकते हैं, लेकिन आप एक थोड़ा सा जो अंतर है वो अंतर आप देखिएगा कि यण संधि में पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि य और व इन दो से जो पहले वर्ण होगा वो हमेशा हलंत होता है, आधा होता है, स्वर रहित होता है। इन दोनों से जो पूर्व वर्ण होता है वो पूर्व वर्ण कैसा होता है? पूर्व वर्ण स्वर रहित होता है, स्वर रहित होता है। और ये किसमें होता है? यण संधि में। किसमें होता है? यण संधि में। लेकिन यहाँ पर अयादि संधि की यदि हम बात करें तो यहाँ पर य और व से पहले वर्ण में या तो अ स्वर होगा या आ स्वर होगा, इन दो के अतिरिक्त और कोई भी तीसरा स्वर नहीं होगा। इस चीज़ का ध्यान रखना है। यण संधि में य और व से पूर्व वर्ण हमेशा हल होता है, आधा होता है, लेकिन अयादि संधि में य अथवा व से पहले हमेशा अ अथवा आ स्वर होता है। ये कैसे होता है आप इन उदाहरणों में देख सकते हो। य और व से पहले जो वर्ण है, पहले जो स्वर है वो कौन सा स्वर है, अच्छी तरह से इनको एक बार देख लें। ठीक है, और बाद में जो स्वर आएगा उस स्वर की मात्रा का योग यण संधि में भी य और व के साथ होता था, यहाँ पर भी य और व के साथ ही होगा। ठीक है, तो बाद वाले स्वर की हमें मात्रा लगानी है, य और व के साथ मात्रा लगानी है, इस चीज़ का ध्यान रखें। अब हम बात करते हैं अयादि संधि के उदाहरणों के बारे में। ठीक है, तो अयादि संधि का पहला सूत्र है, वो सूत्र आपको ये कहता है कि ए के बाद कोई भी स्वर हो तो ए का रूपांतरण किस रूप में हो जाएगा? ए का रूपांतरण अय के रूप में हो जाएगा, यानी जो ए है वो अय में बदल जाएगा और जो ये बाद में स्वर लिखा हुआ है, यहाँ में जो स्वर आएगा उस स्वर की इसमें क्या लग जाएगी? मात्रा लग जाएगी। क्योंकि आप देख रहे हो कि यहाँ पर अय में यह हलंत है, आधा है, और आधे वर्णों के साथ में जो बाद में स्वर आएगा उस स्वर का योग हो जाएगा।
जाएगा, उस स्वर की मात्रा का योग य के साथ जाएगा। किस तरह से होगा मैं यहाँ पर आपको अच्छी तरह से बता दूं कि अगर ए के बाद में यदि अ हो, ए के बाद में अगर अ हो तो क्या हो जाएगा, ए के बाद में अगर अ होगा तो क्या हो जाएगा, अय हो जाएगा। जिसमें आप देख रहे हैं कि य जो है वो पूरा हो गया, यानी कि य में अ की मात्रा का योग कर दिया है। इसी प्रकार यदि ए के बाद में आ हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, अया, यानी कि ए का तो अय हो गया, बाद में स्वर आ है तो य में हमने आ की मात्रा का योग करके क्या बना दिया, अया। इसी प्रकार ए के बाद में अगर ई हो जाएगा, हो जाएगा अयी। अब अगर आप देखेंगे कि ई अगर दीर्घ हो गई तो अई ई है वो ई मात्रा क्या हो जाएगी, दीर्घ हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी। इस अच्छी तरह से ध्यान रखें कि जो स्वर होगा हमें उसी की मात्रा लगानी है। ह्रस्व और दीर्घ स्वरों की मात्रा को भली भांति पहचानना यहाँ पर ज़रूरी है, उनका ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। हम बात करते हैं ए के बाद में यदि उ अथवा उ स्वर हो तो क्या हो जाता है, ए का रूपांतरण अय में हो जाएगा। अगर स्वर छोटा है तो य के साथ छोटी मात्रा का योग हो जाएगा, और यदि स्वर बड़ा है तो य के साथ में दीर्घ स्वर का, बड़े स्वर का योग हो जाएगा, बड़ी मात्रा लग जाएगी। तो ए के बाद में अगर ह्रस्व उ हुआ तो अयु, और दीर्घ उ हुआ तो अयु हो जाएगा। की मात्रा का योग या ए के बाद में री स्वर के जो उदाहरण हैं वो अयादि संधि में नहीं बनते हैं। बात आगे वाले स्वरों के बारे में, तो ए के बाद में होता है, ए होता है, ए के बाद में अगर ए होता है तो क्या हो जाएगा, अये। ठीक है, कुछ, कुछ लोग कहते हैं समान स्वर नहीं होते हैं, तो आपका ये जो दूर कर दूं में ए लगता है। संस्कृत में देखोगे तो इसकी मूल परिभाषा में कहीं पर भी समान असमान में कोई जिक्र किया हुआ नहीं है, ए के बाद स्वर हो ये कहा गया है। ठीक, अब इसी तरह से ए के बाद में अगर आई हो गया तो य के ऊपर आई की मात्रा का योग हो जाएगा, तो वर्ण क्या हो जाएगा, अयई। ए प्लस ए का हुआ अये और ए प्लस आई का क्या हो जाएगा, अयई। और इसी प्रकार ए के बाद में अगर ओ स्वर हुआ तो क्या हो जाएगा, अयो, और ए के बाद में अगर औ हुआ तो क्या हो जाएगा, अयौ। इन सूत्रों को अच्छी तरह से समझ लें ताकि उदाहरणों को सॉल्व करने में आपको किसी प्रकार की कोई समस्या ना आए, ताकि हम बाद में दिए हुए उदाहरणों को बहुत आसानी से सॉल्व कर लें। ठीक है, तो ये जो सूत्र हैं, इन सूत्रों को अच्छी तरह से एक बार देख लें, पढ़ लें, ज़रूरत हो तो इनका एक स्क्रीनशॉट भी ले लें। ठीक है, अब हम बात करते हैं इसके उदाहरणों के बारे में।
तो मित्रों इसका उदाहरण जो है, सूत्र अभी हम पढ़ रहे हैं, ए के बाद कोई भी हो तो हम क्या कर रहे हैं, अय बना रहे हैं। यहाँ पर जो स्वर होगा उस स्वर की हम क्या करेंगे, मात्रा का योग कर देंगे। ठीक है, अब यहाँ पर मैं एक बहुत ही आपका जाना पहचाना सा उदाहरण लेता हूँ। मैंने यहाँ पर लिख दिया है ने प्लस अन, शब्द मैंने लिखा है ने अन। अब अच्छी तरह से इस शब्द का पोस्टमार्टम कर लेते हैं, इसका जबड़ा थोबड़ा खोपड़ा फेफड़ा कलेजी गुर्दा सब निकाल के बाहर रख देते हैं, ताकि समस्या कहाँ है, जोड़ना किनको है, वो आपको अच्छी तरह से मालूम हो जाए। तो मित्रों मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ कि न को जब हम हल करेंगे तो न से स्वर कौन सा निकलेगा, आपका अभ्यास हो गया होगा अब तक पिछले वीडियोस को देख देख करके। न को हम हल करेंगे तो ने जो मूल शब्द है इसमें से न को हमने हल किया है तो वर्ण जो स्वर है वो क्या निकलेगा, ए। आगे हम देख रहे हैं स्वर कौन सा है, अ, और शेष पद क्या है, न है। हमें जोड़ना किस, ए के बाद में असमान स्वर को। तो मित्रों आपको मालूम है, आप यहाँ पर देख सकते हैं ए के बाद में अ जुड़ेगा, क्या हो जाएगा, हो जाएगा, क्या हो जाएगा, आय। तो इसी प्रकार ए प्लस अ को हम जोड़कर क्या बना लेते हैं, अय बना लेते हैं। अब आप यहाँ पर देखोगे न हलंत है, ए प्लस अ को जोड़कर हमने अय बना लिया, पीछे यहाँ पर न है यानी तेरे नाम से शुरू तेरे नाम पे ख़त्म हो रहा है। ठीक है, अब हम बात कर रहे हैं न हलंत है, अ स्वर के साथ जुड़ेगा तो न के साथ अ जुड़ेगा तो न पूरा हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद में य और शेष बचा हुआ पद क्या आ जाएगा, न। तो इस प्रकार ने प्लस अन का जो ने प्लस अन की जो संधि है वो क्या हो जाएगी, नयन के रूप में हो जाएगी। आशा करता हूँ अच्छी तरह से आपके समझ में आ गया होगा। कोई समस्या हो तो वीडियो को एक बार रिवाइंड करके वापस अच्छी तरह से इस, इस उदाहरण को समझ लें। मैं कुछ और उदाहरण लेता हूँ। मैंने यहाँ पर बात की ए के बाद में अ स्वर हुआ। अब मैं बात करता हूँ ए के बाद में कोई दूसरा स्वर अगर आ जाए, मान लो आ आ जाए, ई आ जाए, कोई अन्य आ जाए तो क्या होगा, तो उनको हम किस तरह से परिवर्तित करेंगे। ठीक है, यहाँ पर एक संचय प्लस इनी, ठीक है, शब्द क्या लिखा है, संचय प्लस इनी। यहाँ पर आप देख सकते हैं च को हल करोगे तो च से स्वर कौन सा निकलेगा, ए स्वर निकलेगा। ध्यान रखना है संचय, इसमें सम उपसर्ग है, ची मूल धातु है जिसका संस्कृत के नियमों के अनुसार गुण रूपांतरण करके हमने चे बनाया है। ये कार्य प्रक्रिया पूरी की पूरी संस्कृत की है। अब आप यूं बोलोगे कि संचय का हिंदी में अर्थ क्या होता है, तो मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि संचय हिंदी का शब्द नहीं है, ये उदाहरण आपको पुस्तकों में भी जो मिलते हैं वो संस्कृत के उदाहरणों के रूप में ही मिलते हैं। मूल उपसर्ग अगर मैं बात करूं तो इसमें सम उपसर्ग है, संस्कृत की ची धातु है जिसका अर्थ होता है चयन करना, चुनना, ठीक है, और उसके साथ में ये इन्हीं शब्द जुड़ा हुआ है प्रत्यय के रूप में, ठीक है। अब हम बात करते हैं उदाहरणों के बारे, इस उदाहरण के बारे में। तो संचय में से हमने च किया तो स्वर क्या निकला, ए। इसके बाद में हमें स्वर कौन सा जोड़ना है, ई, और शेष पद क्या है, नी। अब हम जानते हैं कि ए के बाद में ई को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा। तो मित्रों मैंने आपको बताया था कि ए रूपांतरण किस में हो जाता है, अय के रूप में। यहाँ पर संचय में से हमने च को हलंत कर लिया, हलंत ही रहेगा, प्लस ई, तो आपको मालूम है ए का रूपांतरण किस में हो जाएगा, अय के में हो जाएगा। लेकिन बाद में स्वर कौन सा है, ई है, तो इस य के साथ में ई की मात्रा का योग होकर के ए प्लस ई का क्या हो जाएगा, ऐ। पीछे क्या बचा है, नी बचा है। अब आप यहाँ पर देखेंगे च हलंत है और उसके बाद में अ स्वर है, दोनों का योग होगा तो अ की मात्रा का योग च के साथ में हो जाएगा, शब्द क्या बन जाएगा, संचयिनी। शब्द क्या बन जाएगा, संचयिनी। अच्छी तरह से आपके समझ में आ गया होगा। अब मैं बात करता हूँ उ स्वर का एक उदाहरण लेकर के। तो उ स्वर का एक उदाहरण अगर मैं लूँ तो सूत्र वापस लिख देता हूँ मैं यहाँ पर कि सूत्र ये कहता है कि ए के बाद में कोई भी हो तो अभी क्या बना रहे हैं, अय बना रहे हैं, और स्वर की मात्रा का क्या कर रहे हैं, मात्रा के रूप में स्वर का योग कर रहे हैं। मैंने आपसे बात कही थी कि ए के बाद में हम उ स्वर को लेते हैं, तो मैंने यहाँ पर एक शब्द लिख दिया है ए। इसमें भी आप देखोगे कि जो मूल जो इसमें विजय में वी उपसर्ग है, संस्कृत की जी धातु का योग हुआ है जिसका गुण रूपांतरण करके हमने जे प्राप्त किया है। विजय प्लस उद्घोष, ठीक है, दोनों खंडों को हम जोड़ते हैं तो आप साथ साथ में जोड़, पहले हम ज करेंगे तो ज से स्वर कौन सा निकालेंगे, ए, उसके बाद में स्वर क्या आएगा, उद्घोष लिखा हुआ है, ठीक है, तो उद्घोष में से हम स्वर ले लेंगे उ, और उसके बाद में शेष पद जो बचा है वो एज इट इज़ इसके साथ में हम रख देते हैं। अब मित्रों आपको मालूम है हमें जोड़ना किसको है, ए प्लस उ को जोड़ना है, तो यहाँ पर विजय से हमने ए निकाल दिया है, तो जो विज ज है वो अभी तक हलंत है। ए प्लस उ को जब हम जोड़ेंगे तो ए का रूपांतरण हम अय के रूप में करेंगे, उ है, छोटा स्वर है, ह्रस्व स्वर है, तो हम य के साथ में उ की मात्रा का योग कर देंगे, तो ए प्लस उ का योग क्या हो जाएगा, अयु। उसके बाद में जो बचा हुआ पद है वो उद्घोष, वो साथ में एज इट इज़ रहेगा, इसमें कोई फेरबदल नहीं करना है, कोई बदलाव नहीं होगा। अब इस पूरे पद को हम जोड़ देंगे तो शब्द क्या हो जाएगा, विजयुद्घोष।
शब्द क्या हो जाएगा? विजयोद्घोष। आप देखोगे ज के साथ में अ की मात्रा का योग हो, हो जाएगा तो वी ज पूरा हो जाएगा, बाद वाला जो यू है वो यथावत आ जाएगा, उद्घोष जो पीछे है वो एज इज आ जाएगा। तो विजय प्लस उद्घोष का जो संधि पद है वो क्या हो जाएगा? विजयोद्घोष हो जाएगा। अच्छी तरह से इसको समझ लें। प्रैक्टिस के लिए मैं आपको कुछ और दे रहा हूं जिन पर आप अभ्यास करें, प्रैक्टिस करें और कमेंट सेक्शन में उनके उत्तर देते रहें। जो विद्यार्थी नियमित रूप से पढ़ते हैं उनको मालूम है कि मैं कमेंट सेक्शन को अच्छी तरह से देखता हूं, ठीक है। तो भी प्रयास करें उत्तर देने का। मैंने यहाँ पर एक शब्द लिखा है पे प्लस अस, इसका संधि पद क्या हो जाएगा ये आपको बताना है। जे प्लस अंति, संचय प्लस इनी, ठीक है, विजय प्लस इनी, विजय प्लस उक्ति, ठीक है। ए के बाद में ए का जो उदाहरण है वो भी मैं एक में लिख देता हूँ यहाँ पर, हरे प्लस ए। मित्रों ये जो उदाहरण है संस्कृत का उदाहरण है, इसका हिंदी में हो सकता है आपको कहीं पर कोई प्रयोग ना मिले, लेकिन संधि में कभी-कभी इस प्रकार के उदाहरण पूछ लेते हैं, इसलिए ये उदाहरण भी मैंने आपके लिए लिख दिया है। अगर आपको कोई समस्या हो इसको सॉल्व करने को लेकर कोई कंफ्यूजन हो तो मैं इसको सॉल्व भी कर देता हूँ। मित्रों आप देखोगे कि हरे में से हमने र को हलंत किया तो स्वर निकला ए, इसके बाद में भी सर स्वर है ए, ठीक है। हरे के हमने खंड किए तो र हलंत हो गया, और यहाँ हलंत र में से हमने ए स्वर को बाहर निकाल दिया और बाद में हम स्वर है। अब आप देखोगे ए प्लस ए को जब हम जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, अये। ए का तो अय हो जाएगा और बाद में जो ए है इसकी मात्रा लग जाएगी तो पद क्या हो जाएगा, अये। अब आप यहाँ पर देखोगे कि र हलंत है, हलंत र के साथ में अ जुड़ करके और पद क्या हो जाएगा, हरये। चतुर्थी विभक्ति में आने वाला ये पद है, चतुर्थी विभक्ति एक वचन में, तो वहाँ से ये उदाहरण लिया हुआ है, ठीक है। इन उदाहरणों को आप सॉल्व करें अच्छी तरह से, कमेंट सेक्शन में इसका उत्तर ज़रूर दें ताकि मैं भी देख लूँ, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसी अयादि संधि के अगले सूत्र के बारे में। मित्रों इसका जो अगला है वो ऐ से जुड़ा हुआ है। इसका जो दूसरा सूत्र है, दूसरा के बाद में हो जाता है, आई हो जाता है। आई के बाद में कोई भी स्वर हो तो क्या हो जाता है, आई हो जाता है। अच्छी तरह से याद करें इन सूत्रों को, क्योंकि संधि में सारा का सारा खेल जो है वो इन सूत्रों का है, ठीक है। तो ये मेरे पुत्र ध्यान में रखना ये सूत्र, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं स्वर के बारे में। तो स्वर यहाँ पर जो स्वर स्वर के हम यहाँ लगाएं लगाएंगे, ठीक। मात्राओं को लगाना नहीं भूलना है, अच्छी तरह से ध्यान में रखना है इस चीज़ को। हम इसके उदाहरण की एक बात करते हैं। ऐ है, ऐ से बनने वाले जो शब्द होंगे उसमें मात्राएं दो होती हैं, इस चीज़ का ध्यान रखें। विद्यार्थी यहाँ पर यह भ्रम लेते हैं कि अक्षर के ऊपर एक मात्रा है तो यहाँ पर हम इसके ऊपर भी एक मात्रा लगा देते हैं, आई के ऊपर दो मात्राएं लगा देते हैं तो इसको ह्रस्व, इसको दीर्घ मान लेते हैं। ऐसा नहीं है, ये दो मात्रा आई गलत होता है। ह्रस्व को जाता है, इसके ऊपर मात्रा को नहीं लगाते हैं और जिसके ऊपर एक मात्रा आ जाती है फिर वो स्वर ऐ हो जाता है। यहाँ इनको ह्रस्व दीर्घ कहना गलत बात है। व्याकरण शास्त्र में कहीं पर इनको ह्रस्व दीर्घ के रूप में परिभाषित नहीं किया गया है। ऐ, ए और ऐ इसी के रूप में इन दोनों का स्वतंत्र रूप से उच्चारण किया जाता है, इस चीज़ का ध्यान में रखें, ठीक है। ये ह्रस्व दीर्घ स्वरों की श्रेणी में बिल्कुल नहीं आते हैं। मैं बात करता हूं इनके उदाहरणों की, तो मैंने यहाँ पर एक शब्द लिखा है नई प्लस इका, ठीक है। शब्द मैंने क्या लिखा है, नई प्लस इका। तो यहाँ पर आप नई में से जब न को हल करोगे तो न से स्वर कौन सा निकलेगा, न स्वर निकलेगा ऐ। न से स्वर कौन सा निकलेगा, ऐ। दो मात्राएं हैं इसलिए हमें ऐ निकालना है। ऐ के ऊपर दो मात्राएं नहीं लगानी है, ऐ स्वर के ऊपर केवल मात्रा एक ही होती है, लेकिन इस स्वर का जब व्यंजन के साथ में योग होता है तो उनकी मात्राएं दो होती है, दो लगाई जाती है, इस चीज़ का ध्यान रखें। और इका में से हम स्वर लेंगे ई, शेष पद क्या है, का, ठीक है। किसको आई प्लस ई को जोड़ना है, तो अब मालूम है कि आई के बाद में ई जुड़ेगा तो क्या हो जाएगा, आई प्लस ई जुड़कर आई हो जाएगा, ठीक है। अब आप देखें पर न हलंत है, ई को जोड़कर हमने आई बना लिया है, पीछे क्या रह गया है, का रह गया है। अब करते हैं कि न के साथ में आ जोड़ेंगे तो शब्द क्या हो जाएगा, ना। यहाँ पर मित्रों हमने जो लगाना भूल गए थे, हम इसको मात्रा को लगा लेते हैं यहाँ पर। यहाँ आई प्लस ए को हम जोड़ेंगे तो क्या बनेगा, आई बनेगा। क्या बनेगा, आई। को मैं इसी तरह से लिख देता हूँ, ठीक है। न के साथ में जब ई तो क्या हो जाएगा, आई। को अच्छी तरह से ध्यान, मात्राओं का जो योग है वो करना है, मात्राओं को भूलना न। हलंत है, आगे आ स्वर है, ना पूरा हो गया, बाद में ई आया हुआ है और शेष बचा हुआ जो का है वो एज इट इज आ जाएगा। तो नई इका का संधि पद क्या हो जाएगा, नायिका हो जाएगा। इसी प्रकार से हम एक उदाहरण इसका और ले लेते हैं। मान लीजिए मैंने एक शब्द लिख दिया है गई प्लस अक, गई प्लस अक। तो आप यहाँ पर भी देखोगे ग हलंत है, हल होगा तो स्वर कौन सा निकलेगा? ऐ। आगे स्वर कौन सा है? अ स्वर है, अ निकालेंगे। इसके बाद क्या बचा है? क बचा है। अब आपको अच्छी तरह से मालूम है कि हमें जोड़ना किन दो स्वरों को है। तो मित्रों, मेरा अनुमान शायद बिल्कुल सही हो सकता है। अब आपके बारे में अब आपको मालूम हो चुका होगा कि हमें किन दो स्वरों को जोड़ना है और अ को जोड़ना है। ठीक है, यहाँ पर हमने ग में से आई स्वर को निकाल लिया है तो ग हलंत हो गया। आई प्लस अ को हम जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? आई हो जाएगा। उसके बाद में शेष पद क्या है? क है। अब हमें जोड़ना किसको है? ग के साथ में आई को जोड़ेंगे तो शब्द क्या हो जाएगा? ग हलंत है, आगे आ स्वर है तो आ की मात्रा जुड़ जाएगी, यह साथ में जैसा है वैसा का वैसा जुड़ जाएगा और पीछे बचा हुआ पद ग जो क आ जाएगा। तो इस प्रकार आपको गई प्लस अक का संधि पद क्या प्राप्त हो जाएगा? गायक पद प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, अब मैं कुछ और उदाहरण जो है इसी सूत्र से जुड़े हुए आपको दे रहा हूं, आप उन पर अभ्यास करें, प्रैक्टिस करें। ठीक है, चलिए तो इसके कुछ और उदाहरण लिखते हैं। मैंने यहाँ पर एक शब्द लिखा है गई प्लस अन, गई प्लस इका, दई प्लस अक, विधई प्लस अक, विधई प्लस आ है। तो ऐसे कुछ उदाहरण हैं, आप इन उदाहरणों को जोड़ें। संचय प्लस अक, संचय प्लस इका। तो ये इस प्रकार के कुछ और उदाहरण हैं, आप कमेंट सेक्शन में भी इनका उत्तर देते रहें। ठीक है, कोशिश करें अच्छी तरह से इनको पढ़ करके समझ करके इनका उत्तर दें कमेंट सेक्शन में, मैं अच्छी तरह से देख लूं। लेकिन फिर भी मैं आपके उत्तर की पुष्टि के लिए आप खुद स्वयं जांच कर सको अपने उत्तर की, इसलिए इनको साथ में मैं खुद भी सॉल्व कर देता हूं। तो मित्रों, मैंने जो गई प्लस अन लिखा है तो इसका संधि पद क्या हो जाएगा? गायन। इसी प्रकार गई प्लस इका का क्या हो जाएगा? गायिका। दई प्लस अख का क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही जवाब हो सकता है आपका भी, दायक। विधई प्लस का क्या हो जाएगा? विधायक। विधयिका का क्या हो जाएगा? विधायिका।
संचय प्लस अक क्या हो जाएगा इसका? संचायक। संचय प्लस इका क्या हो जाएगा? संचायिका। ठीक है, तो इस प्रकार से इसके कुछ उदाहरण हैं, इन उदाहरणों पर अच्छी तरह से अभ्यास करें। ठीक है, अगर आपके पास कोई भी किताब कोई भी हो तो उनसे उनमें भी इनके अतिरिक्त जो और उदाहरण आपको मिलते हैं, आप उन उदाहरणों पर अच्छी तरह से अभ्यास करें। ठीक है, अब हम बात करते हैं इसके अगले सूत्र के बारे में। तो मित्रों, संधि का जो अगला सूत्र है वो सूत्र ये कहता है, तीसरा सूत्र, कि ओ के बाद में यदि कोई स्वर हो तो ओ का रूपांतरण किसमें हो जाता है? ओ का रूपांतरण अव के रूप में हो जाता है, और जो स्वर है उस स्वर के साथ में क्या लग जाती है? मात्रा लग जाती है। मित्रों, ये जो ओ है, इसी ओ को हमें किसमें बदलना है? औ में बदलना है, और ये जो स्वर है इस स्वर की हमें क्या लगानी है? मात्रा लगानी है। इस चीज़ का अच्छी तरह से ध्यान रखें। मैं इसके सूत्र को भी एक बार पूरी तरह से रिपीट कर देता हूं ताकि मात्राएं किस प्रकार से आप लगाओ वो भी आपके ध्यान में रहे। ठीक है, तो मैं यहाँ पर बात करता हूँ ओ के बाद में की। तो मित्रों, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ओ, ठीक है, और इसके बाद में मैं सभी स्वरों को लिख देता हूँ अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ और औ। सभी के सभी स्वर आ जाएंगे। री स्वर का योग ओ के बाद में नहीं होता है। अयादि संधि में ए, आई, ओ, औ के बाद री स्वर का कोई उदाहरण प्राप्त नहीं हुआ है अब तक, जहां तक मैंने अध्ययन किया है। ठीक है, जो स्वर मेरे सामने आए हैं मैं स्वरों के रूपांतरण आपको बता रहा हूं। अब आप देखिए कि ओ के बाद में अगर तो क्या हो जाएगा? अब हो जाएगा। अब यहाँ पर वह पूरा क्यों होगा? क्योंकि बाद में स्वर कौन सा है? अ है, इसलिए हमने वह के साथ में अ की मात्रा का योग कर दिया है। अब आप देखोगे ओ के बाद में अ होगा तो क्या हो जाएगा? अवा। ओ के बाद में ई हो जाएगा तो क्या हो जाएगा? अवी। ओ के बाद में ई दीर्घ हो गया तो क्या हो जाएगा? अवी। के बाद में उ हो जाएगा तो क्या हो जाएगा? अवु। ओ के बाद में उ दीर्घ हो जाएगा तो क्या हो जाएगा? अवु। ए हो जाएगा तो अवे, ऐ हो जाएगा तो ऐ, ओ हो जाएगा क्या हो जाएगा? अवो। और इसी प्रकार औ हो जाएगा तो क्या हो जाएगा? अवौ हो जाएगा। इस चीज़ का अच्छी तरह से ध्यान रखें, इस सूत्र को अच्छी तरह से समझ लें। ठीक है, इनसे ओ के बाद में आने वाले स्वरों की स्थिति और उन स्वरों के योग से ओ में जो होने वाला रूपांतरण है वो आपकी अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। ज़रूरत हो तो स्क्रीनशॉट ले लें इसका। ठीक है, अब हम बात करते हैं इसके उदाहरणों के बारे में। ठीक है, तो मित्रों, ये जैसा कि ओ के बाद में ये सभी के सभी स्वर आ गए, तो हिंदी व्याकरण में अगर मैं बात करूं तो हिंदी व्याकरण में जो शब्द आते हैं उनमें इन सभी स्वरों का प्रयोग हो ये संभव नहीं है, ऐसा नहीं होता है। जिन स्वरों का प्रयोग होता है या और या जिन स्वरों के योग से उदाहरण बन सकते हैं या ज़्यादातर जो बनते हैं, प्रचलित हैं, परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, उन उदाहरणों पर मैं यहाँ पर ज़रूर चर्चा करूँगा। और जो स्वर छूटे जा रहे हैं उन स्वरों पर उदाहरण जो प्रयुक्त होते हैं वो आने वाले केवल संस्कृत के ही होते हैं, हिंदी में उन स्वरों के कोई उदाहरण नहीं होते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखें। अब मैं बात करता हूं कि ओ के बाद में स्वर आ जाए अ तो क्या हो जाए। तो साथियों, मैंने यहाँ पर एक शब्द लिखा है पो प्लस अन। बहुत ही जाना पहचाना उदाहरण हो सकता है ये आपके लिए। पो के बाद में अ स्वर जुड़ेगा तो पो तो क्या होगा। यहाँ पर हम सबसे पहले बात करते हैं कि पो से हमें अ स्वर को निकालना है, क्योंकि संधि करने के लिए हमें स्वरों का जो पृथक करना ज़रूरी है, तो वो एक बार हम पृथक कर लेते हैं। तो यहाँ हम बात कर रहे हैं पो प्लस अन की, ठीक है, पो प्लस अन। अब आप यहाँ पर आप देखोगे कि पो में से जब आप प को हल करोगे तो स्वर कौन सा निकलेगा, ओ। उसके बाद में शब्द अन, अन में से हम अ स्वर को अलग कर लेते हैं, पीछे क्या बचेगा, केवल न। देखोगे ओ में अ को, तो मित्रों आप यहाँ पर देख सकते हो ओ के बाद में अ जुड़ करके क्या हो जाएगा। अच्छी तरह से देख करके जवाब दें, ओ के बाद में अ जुड़कर क्या हो रहा है, बिल्कुल सही जवाब हो सकता है आपका। ओ प्लस अ का क्या हो जाएगा, अब। अब हम बात करते हैं यहाँ पर प हलंत है, पीछे क्या है, पीछे न है। अब प हलंत है, बाद में स्वर अ है, प के साथ अ जुड़ क्या हो जाएगा, प पूरा हो जाएगा। उसके बाद क्या आएगा, पवन हो जाती है, ठीक है। ऐसे ही कुछ उदाहरण मैं आपके सामने रख रहा हूं, आप उन पर अभ्यास करें एक बार। मैंने यहाँ पर शब्द लिख दिया है भो प्लस अन। उत्तर क्या होगा इसका, आप कमेंट सेक्शन में साथ साथ में उत्तर देते रहें ताकि मैं आपके उत्तरों को देखता भी रहूं, ठीक है। भो प्लस अन का क्या हो जाएगा, आप कमेंट सेक्शन में उत्तर दें, मैं उत्तर इसके बाद में दूंगा, ठीक है। और इसका शब्द हो जाएगा विभो प्लस अ, और इसका शब्द क्या हो जाएगा, हो प्लस अन। ठीक है, तो ऐसे कुछ उदाहरण हैं, इन उदाहरणों के आप उत्तर दें। हो सकता है आपका अनुमान सही हो, बिल्कुल सही हो। मैं भी ईश्वर से यही प्रार्थना करता हूं कि आपका उत्तर सही हो। ठीक है, तो भो प्लस अन का क्या हो जाएगा? भवन। एक बार अपने उत्तर को वापस जांच ले, साथ में चेक करते रहें। विभव का क्या हो जाएगा? विभव। हो प्लस का क्या हो जाएगा? हवन। कई बार कुछ छोटे-छोटे उदाहरण भी आपको दिए जा सक-, दिए जा सकते हैं। जैसे शब्द आ गया भो प्लस अ, तो क्या हो जाएगा इसका? भव। ठीक है, भव एक बहुअर्थी शब्द है। भव शब्द का अर्थ संसार भी होता है, भव शब्द का अर्थ शिव भी होता है, भव शब्द का अर्थ कल्याण भी होता है, भव शब्द का अर्थ होना भी होता है संस्कृत में भू धातु के योग से। तो इस प्रकार, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं इसी संधि के अगले सूत्र के बारे में। तो मित्रों, इस संधि का जो अगला सूत्र है वो सूत्र ये कहता है कि औ के बाद में, के बाद में इसका चौथा और अंतिम सूत्र है कि औ के बाद में कोई भी स्वर हो तो क्या हो जाएगा? ओ का, ओ के स्थान आव हो जाता है, बाद में स्वर आएगा, उस स्वर की क्या लग जाती है? मात्रा लग जाती है। मित्रों ध्यान रखना, ओ का जो रूपांतरण है वो आव के रूप में, जो में स्वर आ रहा है उस स्वर के साथ में क्या लग जाएगी? मात्रा लग जाएगी। अच्छी तरह से इस उदाहरण को समझ लें। पिछला जो हमने पढ़ा वो सूत्र था ओ के बाद में कोई स्वर। ये जो सूत्र हम पढ़ रहे हैं इसमें प्रथम स्वर ओ नहीं है, ओ के स्थान पर क्या है? अव है, औ है। ठीक है, तो ध्यान रखना है यहाँ पर थोड़ा, औ के बाद में अगर कोई भी स्वर होगा तो क्या हो जाएगा? आव हो जाएगा। पिछले सूत्र में हमने ओ प्लस अ का क्या पढ़ा था? अव पढ़ा था। तो इस अव और आव के उदाहरणों को मैं अगर आपके, आपके द्वारा समझी जाने वाली यदि उस साधारण भाषा का बात करूं, साधारण भाषा की बात करूं तो देखो ये ओ को आप कहते हो छोटा स्वर है तो यहाँ पर हमने अ की छोटी मात्रा लगा दी, और औ को आप कहते हो ये दीर्घ बड़ा स्वर है तो यहाँ पर आपने बड़ा स्वर का क्या ले लिया? आ ले लिया। आप अपने समझने के लिए इस प्रकार की शैली का भी उपयोग कर सकते हैं, इनको प्रयोग में ला सकते हैं। लेकिन ओ और औ भी मैं आपको बता दूं, ये भी ह्रस्व और दीर्घ स्वरों की श्रेणी में नहीं आते हैं। ओ और औ ये स्वतंत्र स्वरों के रूप में आते हैं। ओ गुण स्वर है, औ वृद्धि स्वर है। ठीक है, ये और दीर्घ की श्रेणी में नहीं आते हैं, इसको ध्यान में रखें। ठीक है, क्योंकि इस प्रकार के सवाल आपको परीक्षा में इस प्रकार से पूछेंगे कि दीर्घ संधि के आपको इस प्रकार के विकल्प पूछ सकते हैं कि E plus E, E plus E, उ प्लस उ, दीर्घ उ प्लस उ दे सकते हैं और यहाँ पर ए प्लस ए। सवाल आपको यूं पूछ सकते हैं कि इनमें से कौन सा विकल्प दीर्घ संधि का नहीं है, निम्न में से कौन सा विकल्प दीर्घ संधि का नहीं है। मित्रों आपको ध्यान रखना है ए प्लस ए जो विकल्प है वो दीर्घ संधि का नहीं है। इसी विकल्प में आपको दूसरा एक और प्रश्न ये भी पूछ सकते हैं कि निम्न में से किस विकल्प में अयादि संधि है। ठीक है, तो इसका उत्तर भी यही होगा क्योंकि ए प्लस ए अयादि संधि के सूत्र के अंतर्गत आता है, दीर्घ संधि के या अन्य किसी संधि के अंतर्गत ये सूत्र नहीं बनेगा। ठीक है, ध्यान रखें इस चीज़ का। ठीक है, अब हम बात करते हैं औ के बाद में आने वाले स्वर। तो यहाँ पर भी हम जैसा पहले हमने पढ़ा था इसी तरह से हम पढ़ लेते हैं। पहले हम स्वर ले लेते हैं औ। अब हम बात कर लेते हैं इसके बाद में आने वाले स्वरों की। तो बाद में सभी के सभी स्वर आ जाएंगे अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, ए और आई, और इसके साथ में ओ और औ ये भी आ जाएंगे। ठीक है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि ओ के बाद में अगर स्वर अ हो तो क्या हो जाएगा, आव हो जाएगा। यहाँ पर व को हमने हलंत नहीं रखा है जैसा कि हमने सूत्र में रखा है। सूत्र में हलंत इसलिए रखा है क्योंकि यहाँ स्वर कौन सा होगा वो अभी तक फाइनल हुआ नहीं है, मेंशन हुआ नहीं है। जो स्वर आएगा उस स्वर की हमें मात्रा लगानी है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि स्वर बाद में अ आ रहा है, इसलिए हम व के साथ भी अ स्वर की मात्रा का योग करके और वह जो वर्ण है इसको पूर्ण देते हैं। इसी प्रकार आप देखोगे कि ओ के बाद में आ होगा तो क्या हो जाएगा, आवा। ठीक है, ओ के बाद में आ का क्या हो जाएगा, आवा। ठीक है, ओ के बाद में ई होगा तो क्या हो जाएगा, आवी। ठीक है, ई दीर्घ हो गया तो क्या हो जाएगा, आवी। ऊ हो गया तो क्या हो जाएगा, आवू। ऊ दीर्घ हो गया तो लग जाएगी आवू। ए हो जाएगा तो आवे। मारवाड़ी जानने वाले बच्चों को हो सकता है सुनकर थोड़ी हंसी आ जाए, आवे आवो। ठीक है, उदाहरण बन रहे हैं यहाँ पर। आई से क्या हो जाएगा, आवई। इसी प्रकार आप देखोगे ओ से क्या हो जाएगा, आवो। वडेरा पावना, ठीक है, वो आवो। और इस प्रकार से औ हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, आवौ। ठीक है, तो इस प्रकार से ये सारे के सारे सूत्र बन रहे हैं। अच्छी तरह से इन सूत्रों को देखें, समझें और उदाहरणों में इनमें से किस स्वर की स्थिति बाद में आ रही है उसको भली प्रकार से समझते हुए मैं जिस तरह से पोस्टमार्टम करता हूं वैसे तब तबीयत से तसल्ली से पोस्टमार्टम करते हुए आप हर इस चीज़ को फॉलो करें की कोशिश करें, जिससे आपके गलत होने की संभावना लगभग नगण्य हो जाएगी। ठीक है, अब हम बात करते हैं कुछ उदाहरणों के बारे में। तो मित्रों, हमें चाहिए औ के बाद में अ चाहिए। ठीक है, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक शब्द लिख दिया है पौ प्लस अस, पौ प्लस अस। तो मित्रों आप यहाँ पर देखोगे कि पौ में से जब आप प को हल करोगे तो आप स्वर कौन सा निकालोगे, जरा कमेंट सेक्शन में लिख करके बताई दियो, हैं, ताकि ससुर का नाती हमका भी तो मालूम पड़े कि कौनो यहाँ पे बैठे बैठे के पढ़ी जाते हैं और कौनो यहाँ ही मूक दर्शक बन के बैठा है, हैं। चलो कोई बात नहीं, मैं चाहता हूँ थोड़ी आपको ऑफलाइन की क्लास वाली जो फीलिंग है वो भी साथ साथ में होती रहे, थोड़ी हंसी खुशी साथ में चलती रहे, हंसी मजाक से माहौल अच्छा बना होता है, खुशनुमा माहौल होता है। ठीक है, चलिए तो एक बार यहाँ दियो, हम यहाँ पर तोहार से एक ही रही थे कि पौ में से हम को हलन कर दिया तो कौन सा स्वर बाहर निकल जाता है, वो स्वर, वो स्वर कौन सा होता है, औ, और उसके बाद में क्या होगा, अ, और उसके बाद स। अब हम बात करते हैं कि जोड़ना किसको है, औ में अ को जोड़ना है। तो मित्रों औ प्लस कर का होता है, आव। आप यहाँ पे देखोगे आगे का रह गया, प हलंत रही गवा और उसके बाद स हुई गवा। अब आप देखोगे प हलंत है, किसके साथ जुड़ेगा, आ के साथ, तो प प्लस आ जुड़कर क्या हो जाएगा, पा, पीछे क्या बचा, व, उसके बाद क्या है, स, पूरा पद जोड़कर क्या हो गया, पावस। तो पौ प्लस अस की संधि आएगी, पावस। अब आप पूछेंगे कि पावस शब्द का अर्थ क्या होता है, तो मेरे मित्रों ज़रा किताबें खोल लिया करो, धूल मिट्टी झड़क लिया करो। कोरोना काल में लगभग ढाई तीन चार महीने हो गए हैं, किताबों से कईयों का मोह भंग हो गया होगा। ठीक है, तो उन्हें थोड़ा झड़को, डस्ट झड़को और कुछ अध्याय जो है उनको पढ़ते रहो। शब्दों से आपका जो परिचय है वो परिचय बराबर बना रहे, आप भूलो नहीं, भाषा आपके लिए नई ना हो जाए। ठीक है, पावस जो शब्द है वर्षा का पर्यायवाची शब्द है। किसका पर्यायवाची है? वर्षा, बरसात, बरखा, पावस, वृष्टि। ठीक है, तो ये सभी के सभी शब्द वृष्टि वगैरह जो है वो बरसात के ही पर्यायवाची हैं। पावस भी उसी कैटेगरी का एक शब्द है, तो पौ प्लस अस का क्या हो जाएगा, पावस। ठीक है, जिसका अर्थ होता है बरसात। अब बात करते हैं इसी के कुछ और उदाहरणों की। तो मैंने यहाँ पर एक प्लस अन, क्या हो जाएगा इसका उत्तर, कमेंट सेक्शन में देते रहें।
विभव प्लस अरि क्या हो जाएगा इसका उदाहरण भी। ठीक है, प्रैक्टिस करें, मैं कुछ और उदाहरण आगे दे रहा हूं। विभव प्लस अना, धौ प्लस अक, धौ प्लस इका प्लस अक। ठीक है, तो इस प्रकार के पर अच्छी तरह से एक बार प्रैक्टिस करें। ठीक है, इनका जो सही रूप है वो क्या होगा आप ज़रूर उत्तर देंगे। साथ में मैं भी आपको बता दूं ताकि आप एक बार वापस जांच ले, अपने उत्तरों को एक बार चेक कर लें जो कि आपने जो उत्तर दिए हैं वो सही है या नहीं है। तो मित्रों, पौ प्लस अन का क्या हो जाएगा? पावन। विभव प्लस अरि का क्या हो जाएगा? विभावरी। अब पूछोगे विभावरी शब्द का अर्थ क्या होता है, तो हर को बताई जात है। विभावरी शब्द का अर्थ होता है रात्रि, रात, क्षपा, निशा, शर्वरी। पर्यायवाची पढ़ते रहा करो, अच्छा लगे लगेगा आपको भी, परीक्षा में भी आपकी काफ़ी मदद हो जाएगी। और ऐसे आड़े टेढ़े उदाहरण जो हैं वो भी बहुत बहुत आसानी से सॉल्व भी हो पाएंगे। उसके बाद में शब्द आ गया विभव प्लस अना, विभा। हिंदी साहित्य वाले विद्यार्थियों को मालूम है संस्कृत में एक अलंकार होता है विभावना अलंकार। काव्य शास्त्र की क्लास अपना परिचय होगा तब आपको उस चीज़ के बारे में बताएंगे। धौ प्लस अक का क्या हो जाएगा? धावक। ठीक है, धौ प्लस इका का क्या? धाविका। श्रव प्लस अक का क्या हो जाएगा? श्रावक। श्रावक शब्द का अर्थ होता है साधु, बटुक। ठीक है, साधुओं के गुरुकुलों में, ऋषियों के गुरुकुल में जो रहने वाले जो शिष्य हैं उनको भी श्रावक कहा जा सकता है। जैन धर्म के जो संत होते हैं उनको भी क्या कहा जाता है? श्रावक कहा जाता है। तो इस प्रकार के ये कुछ उदाहरण हैं। आशा करता हूँ कि अयादि संधि अब आपके अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। साथियों, यहाँ तक जो है वो स्वर संधि के जो सारे भेद हैं वो समाप्त हो जाते हैं। अगला जो वीडियो होगा उस वीडियो में हम व्यंजन संधि और उसके उदाहरणों पर, उसके नियमों पर हम चर्चा करेंगे। ठीक है, आशा करता हूँ ये आपके अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। कोई समस्या अगर हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। साथियों, जाने से पहले अगर आपने ज्ञान विहार क्लासेस का जो यूट्यूब चैनल है वो अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को ज़रूर लाइक कर लें। मुझे आशा ही नहीं, पूरा विश्वास है कि ज़रूर आपको पसंद आया होगा। और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाले अपडेट जो हैं वो आपको समय पर तरोताज़ा मिलते रहें और इसी तरह से आप पढ़ाई से जुड़े रहें। और मित्रों, मैं ये निवेदन करना चाहूँगा कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा हो अपने मित्रों को, परिचितों को ये वीडियो फॉरवर्ड करें, आगे भेजें ताकि पढ़ाई का लाभ वो भी ले सकें। कोरोना के इस भयंकर दौर में ईश्वर से आपकी मंगल स्वास्थ्य की कामना के साथ में मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद।